दोस्तों, आज मैं एक अहम सॉफ्टवेयर के बारे में बताऊंगा जिसकी ज़रूरत आपको हमेशा पेश आती है। कई मर्तबा आपके पास ऐसा होता है कि एक फ़ोटो रहती है या इमेज रहती है आपकी या किसी और की, जिसका बैकग्राउंड आपको रिमूव करना रहता है। उसके लिए हम यूजुअली फ़ोटोशॉप या कोरलड्रा इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उससे भी बेहतर जो BACKGROUND REMOVE करने के लिए इमीडिएटली वर्कआउट करता है, उस एप्लीकेशन के बारे में मैं आज आप लोगों के सामने ब्रीफ इंफॉर्मेशन दूंगा। इससे पहले मैं आपसे ये दरख्वास्त करता हूं कि अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारा जो नेक्स्ट वीडियो है वो आप तक आए और आप तक जल्द अज जल्द पहुंच सके। और ज़रूर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ दूसरों को शेयर भी करें। ये एक वेब एप्लीकेशन है जिसको आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैं यू आर एल में आके इनपुट कर रहा हूँ उसका इंफॉर्मेशन रिमूव डॉट बी जी। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये रहा हमारे सामने उसका लेआउट। उसके बारे में मैं इंफॉर्मेशन दूंगा। चलिए मैं अपने इस सेशन में रिमूव बीजी एप्लीकेशन का ब्रीफ इंफॉर्मेशन दूंगा। अगर आपके पास कोई फोटो है तो फोटो को यहां से अपलोड करें। यहां पर जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है अपलोड इमेज का, उस पर क्लिक करें। ये रही एक फोटो, मैं इसको अपलोड कर रहा हूं। इमीडिएटली ये अपलोड हो जाएगी। यहां पर आप अपनी ओरिजिनल इमेज देख सकते हैं जिसको मैंने अपडेट किया था। इसके बाद में इसका बैकग्राउंड ये कंप्लीटली रिमूव हो चुका है, ये आप देख सकते हैं। फिर इसके बाद अगर आप चाह रहे हैं कि इस पर्टिकुलर इमेज को डाउनलोड करें तो यहाँ से ये डाउनलोड कर सकते हैं। ये देख लिए, ये देख लीजिए, पर्टिकुलर इमेज बैकग्राउंड डिलीट होने के बाद में इस तरीके से आपके सामने है। अगर इसी तरीके से आप ये चाहते हैं कि इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन में लॉगिन करें, लॉगिन करने के बाद होता यह है कि इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं जो लॉगिन करने के बाद ही दिखाई देते हैं। चलिए मैं उसकी तरफ भी आपको थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दे दूं। आप अगर चाहें तो डायरेक्टली अपना एक अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, या नहीं तो फेसबुक के ज़रिए इसमें लॉगिन हो सकते हैं। मैंने पहले ही से ऑलरेडी इसमें लॉगिन हो रखा है, फिर भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने के लिए इस पर दोबारा लॉगिन करता हूँ। यहाँ पर आप आइए, यहाँ पे एप्लीकेशन का जो रिमूव बीजी है यहाँ पर भी देख सकते हैं आप। रिमूव बी बैकग्राउंड पर आप क्लिक कीजिए। मैंने जैसे कि इससे पहले इस फोटो को अपडेट किया था, यही फ़ोटो ऑलरेडी मेरे अकाउंट में अवेलेबल है। अगर मैं चाह रहा हूँ कि इसमें कुछ मॉडिफिकेशन करूँ तो कर सकता हूँ, या नहीं तो मैं यहाँ पर और एक एक फ़ोटो अपडेट करूँगा। जैसे ये मेरे पास एक फ़ोटो है, मैं इसको अपलोड कर रहा हूँ। ये रही ओरिजिनल फ़ोटो और ये रही उसका रिमूव्ड बैकग्राउंड फ़ोटो। यहाँ पे एक देख रहे हैं कि एक सर्कल बना हुआ है। इस सर्कल को मैं चाहूँगा कि इरेज करूँ तो यहाँ पर एक एडिट ऑप्शन है। एडिट ऑप्शन पे जाके मैं इरेजर नामी जो टूल है उसको इमीडिएटली लेता हूँ और ये एक्सेस करता हूँ और ये रही फ़ोटो। मैं चाहा तो इसको डाउनलोड कर सकता हूँ, ये आप देख सकते हैं। इसमें और बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस हैं जो हमें उमूमन फ़ोटोशॉप में दस्तयाब रहते हैं। जैसे अगर आप चाह रहे हैं कि इस पर्टिकुलर फ़ोटो के बैकग्राउंड में कोई दूसरा बैकग्राउंड आप देना चाहें तो इस फ़ोटो के बैकग्राउंड में दूसरा बैकग्राउंड की इमेज भी दे सकते हैं और इसी तरीके से इसमें जो अवेलेबल बैकग्राउंड्स हैं वो भी दे सकते हैं। खुद ये एप्लीकेशन जो है इस तरीके के कई आ, आपको बैकग्राउंड प्रोवाइड करता है। वो सभी बैकग्राउंड अपनी अपनी इमेज पे जो आपको ज़रूरत है उसके लिहाज से अपडेट कर सकते हैं या अपडेट करने के बाद में उसको अप्लाई कर सकते हैं और उसके बाद में आप जो अप्लाई किए हैं उस पर्टिकुलर फ़ोटो को डाउनलोड भी किया जा सकता है और आप अपनी विश के लिहाज से या अपने शौक़ के लिहाज से फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे कहीं पर भी उसको डाउनलोड कर अपडेट कर सकते हैं और अपने पसंद के लिहाज से आप उसको अपडेट कर सकते हैं। ये देख लीजिए, रियल फ़ोटो एक अलग थी और जो डाउनलोडेड फ़ोटो है वो बिल्कुल अलग है। इस तरीके से आपको जो है कई सारे टाइम पे इस चीज़ की ज़रूरत पेश आती है। आप इससे हमेशा फ़ायदा उठाएं और दूसरों को भी, मे बी आपको इस एप्लीकेशन की ज़रूरत न रहे या इस टूल की ज़रूरत न रहे। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको इस टूल की ज़रूरत रहती है, जो वक्त पे इमीडिएटली काम करने की ज़रूरत रहती है, तो उस वक्त ये एप्लीकेशन काफ़ी मुआविन है, काफ़ी मददगार है। इवन बहुत सारे अगर एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको ये टूल जो है उसका ए पी आई इंटीग्रेशन अपने किसी वेबसाइट के साथ करना है तो वो भी कर सकते हैं। और अगर इसकी पेड वर्जन भी लेना चाहे तो इसकी प्राइसिंग भी ऑलरेडी सेट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो इसको भी ले लिया जा सकता है। ये काफ़ी बेहतरीन सॉफ्टवेयर है दोस्तों, आप इसको इस्तेमाल कीजिए और हम लोग काफ़ी अच्छी तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं। मैं भी आपको यही रिकमेंड करूंगा कि इसको अच्छी तरीके से दिल खोल कर इस्तेमाल कीजिए और अपने जाने पहचानने वालों को भी ये इन्फॉर्मेशन शेयर कीजिए। बहुत शुक्रिया।